तो चलिए मित्रों, देर न करते हुए, मैं टोटका बताता हूँ, बड़े ध्यान से सुनिएगा मित्रों, क्योंकि ये टोटका बहुत ही असरदार है, चमतकारिक है, कहीं परिमिस नहीं होना चीए, मित्रों, सो मुआर के दिन, महिने के किसी भी सो मुआर के दिन एक अंगुठी ले आईए, अंगुठी चाह चांदी का हो, चाह पीतल का हो, चाह सोने का हो, लेकिन कोरी होनी चाहिए, कोरी मतलब नव निर्मित, किसी के द्वारा पहना हुआ, ना हो, नहीं उसमें कोई चीज लिखा हुआ भी नहीं होना चीए, फ्रेस अंगुठी, आप ले आए, ना वो पहना हुआ हो, ना उसमें कुछ लिखा हुआ हो, अंगुठी आप ले आए, और सो मुआर के दिन, प्राताहकाल, सबसे पहले उनको गंगजल से धो लीजिए, गंगजल से धोने के बाद में, गाय के दूद में उसे डुबा दीजिए, और उसमें थोड़ा सा सक्कर मिला लीजिए, चार-पांच तुलसी के पत्ते डाल लीजिए, और कोई सभी एक सफेट कलर का फूल डाल लीजिए, इन सबी चीजों को अपने घर के पूजा के इस्थान पर नहा धो करके, रख दीजिए, रखने के बाद में, आप पूजा कीजिए, अपनी अराधना कीजिए, और जो भी आपके इस्थ देवता है, कुल देवी है, उनके सामने अपनी मनो कामना को रखिए, और जो रखा हुआ समागरी है, उसमें आप धूप दीप दिखाए, धूप दिखा करके, उस अंग्युठी को आप पहन लीजिए, देखेगा मित्र यह काम करने के बाद, बहुत जल्दी आपका रुका हुआ ब्यावसाय फिर से चल पड़ेगा, आपका इंकम फिर से बढ़ जाएगा, तो आज का मेरे टोटका यही तक है, तब तक मित्रो, आप लोग गो को अगर यह टोटका अच्छा लगा होगा, इस वीडियो को लाइक कर दिजे मित्रो, तब तक मित्रो, आपके कमेंट के इंतजार तक कोई समस्या है, तो आप मुझे कमेंट में बताइए, तब तक मित्रो, आप लोग जहां भी रहे, हसते रहे, मुश्कराते रहे, अपने आस पास सफ़ाय रखिए, और मुझे दीजी आ गया, नमस्कार